अस्सलाम वालेकुम we talking about most famous taglines and slogans. अब हम बार बार टैगलाइन या स्लोगन के बारे में क्यों बात करें? इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जो कॉपीराइटर होने के नाते आप सबसे ज़्यादा कर रहे होंगे और एक्चुअली सबसे ज़्यादा पैसे भी कमा सकते हैं। जैसे कि हमने पहले बात की कि ये चूँकि ज़िंदगी भर या बहुत लंबे अरसे का एक प्रोडक्ट होता है, इसीलिए महंगा भी होता है। So you can charge a lot of money for it. Slogans as we said is seasonal, तो वो थोड़े से कम पैसों में कंपेयर टू Taglines, मगर Taglines के लिए डेफिनेटली आप बहुत ज़्यादा पैसे चार्ज भी कर सकते हैं। इसमें मेहनत भी ज़्यादा लगती है, but it is worth it. तो हम थोड़ा सा देखेंगे कि कौन से ऐसे Taglines या Slogans हैं जो हाल में बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुए हो, हाल में या माजी में और अब तक पॉपुलर रहे हों। एक हम देखते हैं ज़ालिमा कोका कोला पिला दे, इसकी तो बहुत वायरलिटी हुई थी, आ, हर कोई अपनी ज़बान में इस्तेमाल कर रहा था। तो ज़ालिमा जो है वो एक्चुअली हमारे आम स्लैंग में भी इस्तेमाल होना शुरू हुआ कि बहुत से लोग लफ्ज़ ज़ालिमा का जो है वो इस्तेमाल करने लगे। तो अब हम जब कहते हैं ना ज़ालिमा, तो लोगों को ऑटोमेटिकली कोका कोला का ख्याल आता है। So it was a very popular and very famous tagline. And why was it popular? Was mainly because they picked up on this slang ज़ालिमा। और एक फ्रेज़ होता है, मतलब आम जो लोग होते हैं, यंग लोग जो होते हैं, वो कहते हैं यार ये पिला दो ज़ालिमा, वो कर दे, you know, इस तरह के इस्तेमाल हो रहा था। तो कोका कोला ने उसको इनकॉर्पोरेट किया अपने स्लोगन में और कहा ज़ालिमा कोका कोला पिला दे। और चूँकि इससे फ़ैमिलियर थे लोग, जानते थे इस फ्रेज़ को, रिलेट कर सकते थे, इसलिए उन्होंने इसको बहुत जल्दी पिकअप किया और अपनी स्लैंग में इस्तेमाल करना शुरू किया। अभी भी मेरे ख़्याल में जो कोक के बहुत सारे Slogans निकले हैं उसमें से this has been one of the most popular slogans that they've had. बहुत से ऐसे उनके और भी हैं, शायद मुझे और आपको याद नहीं, मगर ये ज़रूर याद रह गया है। अगले वाले जिसकी हम बात करते हैं वो है डालडा और मामता। डालडा और मामता ऐसा है जो बहुत सदियों से Pakistan में चल रहा है। डालडा बहुत और भी Slogans लेकर आया है, बहुत से और भी Taglines लेकर आया है, मगर जो डालडा और मामता है वो उसके साथ स्टिक कर गया है, उसके साथ रह गया है। क्यों? क्योंकि डालडा ने एक ऐसी चीज़ के साथ अपने आप को जोड़ा है जो हम सबको बहुत ज़्यादा प्यारी है, और वो है माँ। और मामता के बारे में बात की है, यानी कि मदरहुड या जो मदरली ट्रेट्स होते हैं या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं उसके बारे में बात की है। तो उसने कहा कि जी जो डालडा है वो सारी वो चीज़ें उसके अंदर मौजूद हैं जो एक माँ के खाने के पकाने में होती हैं, या एक माँ की पर्सनैलिटी में होती है, या माँ के कैरेक्टरिस्टिक में होती है, या एक जो माँ का तसव्वुर है हमारे लिए, वो सारी वो चीज़ें डालडा के अंदर होती हैं।
रिश्तों का ये बंधन यही ममता का एहसास है। जहां ममता वहां डालडा।
तो डालडा और ममता ऐसी चीज़ है जो हमने बहुत आराम से जोड़ी और अभी तक जोड़ते चले आ रहे हैं। अगर हम एक और ब्रांड देखें, इंटरनेशनल ब्रांड देखें, हायर का, वो उसका एक बहुत फेमस टैगलाइन है इंस्पायर्ड लिविंग, यानी कि वो बात करते हैं कि वो टेक्नोलॉजी की, वो बात करते हैं कि जी इंस्पिरेशनल लिविंग है। You can actually not only inspire living but they also aspire to that, यानी कि वो कोशिश करते हैं कि वो उस तरह की उनकी लाइफस्टाइल हो जाए। वो इंस्पायर करते हैं आपको कि आप बेहतर लाइफस्टाइल लें और वो आपको चीज़ें प्रोवाइड करते हैं जिससे आपकी एक इंस्पिरेशनल लिविंग हो, लोग देखें कि हाँ जी मुझे तो इसी तरह की लिविंग चाहिए। आप आ, और कहें कि जी वाह इन लोगों के पास तो बहुत आला किस्म की लिविंग है। इसी तरह अगर हम एक पॉलिटिकल टैगलाइन या स्लोगन देखें तो आजकल जो बहुत पॉपुलर हुई है पिछले कुछ सालों में, तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है। और ये क्यों पॉपुलर हुआ है? ना सिर्फ इसलिए कि एक बड़े पॉपुलर इंसान ने इसको बोला है, बल्कि इसीलिए पॉपुलर हुआ है क्योंकि इसने अवाम के जज्बात को पूरी तरह कैप्चर कर लिया। ये स्लोगन ऐसा है जो सब जानते हैं।
तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है।
कुछ Slogans और Taglines जो हैं दे वेंट रॉन्ग। जैसे सैमसंग गैलेक्सी थ्री का था डिज़ाइंड फॉर ह्यूमंस। अब नेगेटिव क्या है इसमें? इसका मतलब ये है कि जी दो वो लोग जो लग्जरी नहीं अफोर्ड कर सकते या जो सैमसंग थ्री अफोर्ड नहीं कर सकते वो शायद इंसान नहीं है। तो ये टैगलाइन थोड़ी सी गलत हो गई। तो यानी कि आप I don't know वो क्या कहना चाह रहे थे कि आप शायद वो डिस्टिंक्ट करना चाह रहे थे कि ये जानवर के लिए नहीं इंसान के लिए है या इंसान बेहतर तरीके से इस्तेमाल करता है, मगर इसकी मतलब कई और ज़रा से नेगेटिव भी निकल सकते हैं। So this was one tagline and slogan that went slightly wrong. Pepsi का दिल मांगे अभी, अब ये बहुत पॉपुलर हुआ था, मगर इसके साथ एक मसला था। मसला ये था कि ये आदमी एक इश्तहार दिखाते हैं जहाँ पे एक आदमी बाय हुक और बाय क्रुक, यानी किसी भी तरीके से उसको वो चीज़ खाने को चाहिए थी या किसी भी तरीके से उसको वो जो चीज़ चाहिए थी वो चाहिए थी, और पेप्सी जो है वो उसको वो एनर्जी देता है to be able to do something like that.
बैठे रहोगे या कुछ करोगे भी, क्योंकि जो होना है होना है अभी।
I am sure कि वो उनका मतलब वो नहीं था, मगर वो आया ऐसे कि आप एक पूरी जनरेशन को ये सिखा रहे हैं कि आपको चाहिए, अभी चाहिए, तो किसी भी तरीके से अभी चाहिए, कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करें। तो I am not sure कि ये कोई ख़ास अच्छा मैसेज था यूथ के लिए। तो this is also something that we feel that went slightly wrong. एक और था जी, Outfitters, erase your limits. ना ये भी बड़ा एक गलत मैसेज जा रहा है यूथ को कि आपकी कोई लिमिटेशंस नहीं है, आप हर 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 हद पार कर जाएं। हदें होनी ज़रूरी हैं सोसाइटी में रहने के लिए। Crossing limits is not the right thing to say. Her society में कुछ लिमिटेशंस होती हैं और हमें उन उसूलों के साथ रहना पड़ता है, इसलिए क्योंकि हमने इकट्ठे रहना है। अगर हर कोई अपनी हद पार कर लेगा तो फिर सोसाइटी साथ कैसे रहेगी, एनार्की हो जाएगी। इसी तरह अगला वाला जो हम बात करते हैं वो है Telenor de juice, it's fun to be young. इसका मतलब ये है कि अगर आप यंग हैं तो आप फ़न हैं, वरना आप फ़न नहीं हैं। तो आपने एक पूरा का पूरा जो एज ब्रैकेट है वो निकाल दिया। I understand कि जी आप एक और चीज़ जो उनको बता रहे हैं यंग लोगों को कि वो ये है कि यंग में सिर्फ आपने फ़न करना है, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, कोई और चीज़ नहीं है। तो इसमें एक बड़े मिक्स से अजीब अजीब किस्म के मैसेजेस जा रहे हैं। तो कभी कभार ऐसा होता है कि हम इंटेंशनली या अनइंटेंशनली ऐसी Taglines या Slogans बना देते हैं जिनका जो गलत भी हो सकते हैं, शायद एक गलत मैसेज दे रहे हैं, आपकी इंटेंशन नहीं थी ये, मगर वो निकल ऐसे रहे। तो जब हम Taglines या Slogans लिखें तो हम इन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए कि इसका सोसाइटी पे, लोगों पे, जहनों पे क्या असर हो सकता है, which is why we had said in the last session कि साइकोलॉजी थोड़ी बहुत आनी ज़रूरी है। Thank you so much.